प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम चर्चा करेंगे राजनीतिक चिंतन के अध्ययन की आलोचना। जैसा कि हमने पिछले लेक्चर में आपको ये बताया था कि भाई राजनीतिक चिंतन के अध्ययन करने से क्या फ़ायदा होता है, राजनीतिक चिंतन के अध्ययन की क्या उपयोगिता है, क्या महत्व है। आज हम ये बताएंगे कि राजनीतिक चिंतन के अध्ययन की विद्वानों ने क्या आलोचनाएं की हैं, मतलब राजनीतिक चिंतन के अध्ययन करने से क्या कुछ नुकसान हानियाँ हो सकती हैं, इसकी चर्चा आज हम करेंगे। तो आप नोट करेंगे राजनीतिक चिंतन के अध्ययन की आलोचना, lecture number four. Yes yes students, किसी न किसी रूप में प्रत्येक प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षा में राजनीतिक चिंतन के अध्ययन की आलोचना के संदर्भ में प्रश्न पूछा ही जाता है। तो चलिए बेटा अब हम शुरू करते हैं कि भाई जो पॉलिटिकल थॉट होता है इसके अध्ययन करने की विद्वानों ने क्या आलोचनाएं की हैं, मतलब राजनीतिक चिंतन का अध्ययन करने से क्या कुछ जो है नुकसान है, क्या कुछ हानियाँ हैं, इसकी चर्चा आज हम करेंगे। यस स्टूडेंट्स, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अभी तक मैंने लगभग बारह सौ अस्सी लेक्चर अपलोड कर दिए political science के ऊपर। तो मैं ये कहना चाहूँगा मेरे विद्यार्थियों, जिन विद्यार्थियों को हमारे चैनल की जानकारी है, बेटा आपका ये कर्तव्य है कि सभी विद्यार्थियों को हमारे चैनल के बारे में अवगत कराएं, क्योंकि मैं निःशुल्क रूप में प्रतिदिन एक लेक्चर अपलोड कर रहा हूँ, इसलिए कि मैं मेरे विद्यार्थियों को राजनीतिक विज्ञान समझा सकूँ। क्योंकि मैंने महाविद्यालय विश्वविद्यालय में देखा है कि विद्यार्थियों को उस रूप में राजनीतिक विज्ञान नहीं समझाया जाता है जिस रूप में राजनीतिक विज्ञान समझाया जाना चाहिए। इसलिए ये एक प्रकार से मैं कहूँगा व्यवहारवादियों की तरह मैंने भी कमर कस ली है कि अब मैं राजनीति विज्ञान का संपूर्ण पाठ्यक्रम मेरे यूट्यूब चैनल पर अपलोड करूँगा। अब यहाँ आप ये ना समझिएगा जैसे कुछ विद्यार्थी डिजिटल बोर्ड के आकर्षण में फंस जाते हैं, बेटा मुझे उससे कोई मतलब नहीं है, मुझे तो इससे मतलब है कि मैं राजनीति विज्ञान आपको किस रूप में समझा रहा हूँ, बस आपको केवल राजनीति विज्ञान समझना है। चलिए, तो सबसे पहले तो राजनीतिक चिंतन के अध्ययन की उपयोगिता मैंने आपको बता ही दी है। इसके बाद में इसकी आलोचना। अब आलोचना की शुरुआत करें उससे पहले आपको ये ज़रूर ध्यान रखना है कि आखिर पॉलिटिकल थॉट होता ही क्या है या राजनीतिक चिंतन कहते ही किसे हैं, राजनीतिक चिंतन किसे कहते हैं, राजनीतिक चिंतन क्या है, what do you means by political thought. अब यहाँ मैं व्यापक रूप में नहीं बताऊंगा, केवल सार रूप में समझाऊंगा जिससे कि हम इन आलोचनाओं को समझ सकें। बेटा राजनीतिक चिंतन का सीधा सा अर्थ होता है, आप चाहे तो मेरे साथ नोट कर सकते हैं, राज्य संबंधी, राज्य संबंधी मौलिक विषयों पर, राज्य संबंधी मौलिक विषयों पर जो चिंतन मनन, जो चिंतन मनन, विचार विमर्श, विचार विमर्श, मीमांसा की जाती है, वह ही राजनीतिक चिंतन कहलाता है। अब जरा समझें, राज्य संबंधी मौलिक विषयों पर जो चिंतन मनन विचार विमर्श और मीमांसा की जाती है वह ही राजनीतिक चिंतन कहलाता है। अब राज्य संबंधी विषय में बड़ा व्यापक विषय क्षेत्र है राजनीतिक चिंतन का। राज्य संबंधी विषय का मतलब होता है राज्य की उत्पत्ति कैसे हुई है, राज्य का विकास, राज्य के उद्देश्य, लक्ष्य, कार्य, राज्य निर्माण के कितने तत्व हों, सरकार के कितने अंग हों, तीन अंगों का आपसी संबंध क्या हो, व्यक्ति प्रभु सत्ता या राज्य के आदेशों का पालन करता ही क्यों है, व्यक्ति यदि राज्य के आज्ञा का पालन नहीं करे तो क्या होगा, राज्यों के पारस्परिक संबंध क्या हो, स्वतंत्रता क्या है, समानता क्या है, कानून क्या है, न्याय क्या है, विधि का शासन क्या है, इन सब के ऊपर जो कल्प विकल्प है, जो विचार विमर्श है, उन सब का जो समुच्चय है, उन सब का जो समुच्चय है उसे ही राजनीतिक चिंतन कहा जाता है। वैसे मैंने अलग से लेक्चर अपलोड कर दिया है राजनीतिक चिंतन किसे कहते हैं, आप देख सकते हैं, यहाँ मैं ज़्यादा नहीं बताऊंगा। अब बेटा जो ये राजनीतिक चिंतन है वही राज्य संबंधी मौलिक विषयों पर जो चिंतन मनन विचार विमर्श और मीमांसा की जाती है वह राजनीतिक चिंतन है। तो राज्य संबंधी विषयों पर जो चिंतन मनन विचार विमर्श और मीमांसा की जा रही है, इसका अध्ययन करने का महत्व तो मैंने बता दिया है, लेकिन इसके साथ में इसके अध्ययन करने की विद्वानों ने आलोचना भी की है। इसकी आलोचना भी की है कि भाई राजनीतिक चिंतन के अध्ययन करने से क्या कुछ जो है हानियाँ हैं, क्या कुछ नुकसान है, इसकी क्या आलोचना है। तो शुरू करते हैं यहाँ से। बेटा आप नोट करें। सबसे पहले तो आप ये ध्यान दें कि राजनीतिक चिंतन के अध्ययन के आलोचकों की दृष्टि में ध्यान दें, राजनीतिक चिंतन के, ये मैं थोड़ा शॉर्ट में लिख रखा है, राजनीतिक चिंतन के अध्ययन के आलोचकों की दृष्टि में, मतलब राजनीतिक चिंतन का जो अध्ययन किया जाता है इसकी जिन आलोचकों ने आलोचना की है उन आलोचकों की दृष्टि में राजदर्शन, मतलब जो राजनीतिक चिंतन है, राजदर्शन कोरा मतलब केवल कोरा विचारात्मक और काल्पनिक है। मतलब आलोचकों ने ये कहा है कि जो राजनीतिक चिंतन है, जो राजनीतिक दर्शन है, जो राजनीतिक सिद्धांत है, वो केवल विचारात्मक और काल्पनिक है। यथार्थ जगत में वास्तविकता में इसका कोई फ़ायदा नहीं है, यथार्थ की दुनिया में ये लागू नहीं हो सकता, आलोचकों का ये कहना है। यह यथार्थ की उपेक्षा करता है। आलोचकों ने कहा है कि जो राजनीतिक चिंतन है वह केवल काल्पनिक है, विचारात्मक है और यथार्थ के अंतर्गत इसको लागू नहीं किया जा सकता है, वास्तविक जगत में इसको लागू नहीं किया जा सकता है। ये आलोचकों का कहना है। किसके बारे में? राजनीतिक चिंतन के बारे में। यस, राजनीतिक सिद्धांत के बारे में, राजनीतिक दर्शन के बारे में, पॉलिटिकल फिलॉसफी के बारे में, पॉलिटिकल थॉट के बारे में, पॉलिटिकल थ्योरी के बारे में आलोचकों की ये बात है। इसके द्वारा जटिल प्रश्नों की कोई अंतिम और पूर्ण उत्तर नहीं दिया जा सकता। आप जरा ध्यान दें, इसके द्वारा मतलब राजनीतिक चिंतन के द्वारा, राजनीतिक सिद्धांत के द्वारा, राजनीतिक दर्शन के द्वारा, राजदर्शन के द्वारा, इसके द्वारा जटिल प्रश्नों के कोई अंतिम और पूर्ण उत्तर नहीं दिए जा सकते। आलोचकों का कहना है कि अगर हम राजनीतिक चिंतन के इतिहास का पूर्ण रूप में अध्ययन कर लेते हैं तो उसके बावजूद भी ऐसे जटिल प्रश्न हैं जिनके कोई अंतिम और पूर्ण उत्तर हमें प्राप्त नहीं हो सकते। जैसे आप देखिएगा, हम कहेंगे आज तक भी क्या राजनीति का अंतिम अर्थ हमारे सामने आया है? नहीं। क्या स्वतंत्रता समानता का अंतिम अर्थ हमारे सामने आया है? नहीं। क्या स्वतंत्रता और समानता के मध्य किस रूप में सामंजस्य बिठाया जाए, इसका अंतिम उत्तर आया है? नहीं। राजनीतिक आज्ञाकारिता का अंतिम उत्तर आया है? नहीं। राज्य कितने कार्य करे, क्या कार्य करे, इसका अंतिम उत्तर आया है? नहीं। तो कहने का मतलब ये है कि आलोचक कह रहे हैं कि भाई राजनीतिक चिंतन का अध्ययन करने से राजनीति से संबंधित जटिल प्रश्न है, उन जटिल प्रश्नों का कोई अंतिम और पूर्ण उत्तर हमें प्राप्त नहीं हो सकता। ये आलोचकों का कहना है और इसमें मैं ये कहूँगा कि सत्यता का अंश है बेटा, इसमें सत्यता है, ऐसी कोई बात नहीं है कि भाई ये केवल जो आलोचक हैं आलोचना के लिए आलोचना कर लें, नहीं बेटा, इसमें सत्यता का अंश है। यस। इसके बाद में एक विद्वान है, नाम नोट करेंगे, गैटेल। नाम नोट करेंगे बेटा, गैटेल। नोट कीजिएगा, गैटेल। क्या? गैटेल। बेटा गैटेल ने क्या कहा है कि सामान्यतया जो राजनीतिक चिंतन है, ये जो राजनीतिक चिंतन है जो राज्य संबंधी मौलिक विषयों पर विचार विमर्श करता है, राजनीतिक चिंतन का उद्देश्य या तो वर्तमान राजनीतिक संस्थाओं और पद्धतियों का समर्थन करना होता है या उन पर प्रहार करना होता है। मतलब यहाँ जो गैटेल वो ये कह रहे हैं कि जो राजनीतिक चिंतन है उसका उद्देश्य क्या होता है, या तो वर्तमान राजनीतिक संस्थाओं और पद्धतियों का समर्थन करना होता है और या उन पर प्रहार करना होता है। उदाहरण के रूप में मैं कहूँगा जैसे प्लेटो है, तो प्लेटो ने अपनी रचना रिपब्लिक लिखी है बेटा।
तो रिपब्लिक के अंतर्गत प्लेटो ने प्लेटो के समय में जो लोकतांत्रिक शासन प्रणाली थी उस पर प्रहार किया था और प्लेटो ने स्पष्ट कहा था कि लोकतंत्र सबसे निकृष्ट, सबसे घटिया, सबसे बेकार शासन प्रणाली। क्यों कहा? क्योंकि उसके गुरु सुकरात को बिना किसी गलती के लोकतांत्रिक शासन प्रणाली के शासकों के द्वारा मृत्यु दंड दिया गया था। तो इसका मतलब प्लेटो ने स्पष्ट कर दिया कि वर्तमान समय की जो व्यवस्था है वह श्रेष्ठ नहीं है, इसके स्थान पर आदर्श राज व्यवस्था की स्थापना की जानी चाहिए। ये प्लेटो ने कहा है। इसका मतलब वर्तमान व्यवस्था पर प्रहार कर रहे हैं प्लेटो। एक तरफ तो ये हो गया, दूसरी तरफ वर्तमान राजनीतिक संस्थाओं और पद्धतियों का समर्थन। तो आप देखिएगा बर्क हैं, बर्क ने वर्तमान संस्थाओं का समर्थन किया है और अरस्तु ने वर्तमान संस्थाओं का समर्थन किया है। तो कहने का मतलब एक जो राजनीतिक चिंतन होता है या तो वो वर्तमान संस्थाओं का समर्थन करता है, वर्तमान व्यवस्था का समर्थन करता है, या फिर उसमें परिवर्तन की बात करता है। तो इसका मतलब राजनीतिक, यस, राजनीतिक चिंतन के उदय के प्रादुर्भाव के केवल दो ही कारण हैं, या तो वर्तमान व्यवस्था का वो समर्थन करते हैं या वर्तमान व्यवस्था में परिवर्तन की बात करते हैं। और पूरे पश्चिमी राजनीतिक चिंतन के इतिहास का इसके आधार पर अध्ययन कर सकते हैं। यस, आगे बढ़ते हैं। अब बेटा मूल बात आती है, जो बेकन हैं, बेकन राजनीतिक चिंतन की आलोचना करते हुए कह रहे हैं कि राजनीतिक चिंतन ईश्वर को अर्पित की हुई कन्या के समान बांझ है। मतलब बेकन कह रहे हैं कि जो राजनीतिक चिंतन है वो ईश्वर को अर्पित की हुई कन्या के समान बांझ है। बांझ का मतलब जिसको कोई पुत्र ना हो, पुत्र पुत्री का जन्म ना हो। तो यहाँ बेकन राजनीतिक चिंतन के बारे में कह रहे हैं कि राजनीतिक चिंतन तो ऐसा है जैसे ईश्वर को अर्पित की हुई कन्या होती है और ईश्वर को अर्पित कन्या जो बांझ होती है जिससे कि किसी भी रूप में संतान की प्राप्ति नहीं होती, उसी प्रकार से यहाँ पर जो है बेकन कह रहे हैं कि राजनीतिक चिंतन से भी किसी भी प्रकार के जटिल प्रश्न का कोई अंतिम उत्तर नहीं मिल सकता, इसलिए इसकी कोई उपयोगिता नहीं है। किसकी? राजनीतिक चिंतन की। राजनीतिक चिंतन के इतिहास की कोई उपयोगिता नहीं है। ये राजनीतिक चिंतकों का अध्ययन करने से कोई फायदा नहीं है, ये बेकन कह रहे हैं। तो एक विद्वान तो ये होगा जो किसकी आलोचना कर रहे हैं। नेक्स्ट दूसरा है बेटा लेस्ली स्टीफेन, नोट करना बेटा, ये ऐसे विद्वान हैं जिनके बारे में आपसे एग्जाम पूछ लिया जाता है। लेस्ली स्टीफेन क्या कह रहे हैं राजनीतिक चिंतन की आलोचना करते हुए, वे देश सौभाग्यशाली हैं जिनके पास कोई राजनीतिक चिंतन नहीं है। क्या कह रहे हैं स्टीफेन कि वे देश सौभाग्यशाली हैं, वे देश किस्मत वाले हैं, वे देश भाग्यशाली हैं जिनके पास कोई राजनीतिक चिंतन नहीं है, क्योंकि राजदर्शन प्राय निकट भविष्य में होने वाली क्रांतियों का सूचक है। मतलब इनका कहना है कि जो राजदर्शन है, जो राजनीतिक चिंतन है, मतलब किसी भी विषय के ऊपर, समस्या के ऊपर यदि राजनीतिक चिंतन की शुरुआत हो जाती है तो इसका मतलब निकट भविष्य में क्रांति होने वाली है।
ये कहते हैं स्टीफेन। ये दूसरी आलोचना होगी। तीसरा है बेटा डैनिंग। यस, डैनिंग क्या कह रहे हैं? जब कोई व्यवस्था राजदर्शन के रूप में व्यक्त की जाने लगती है तो समझ लीजिए कि उस व्यवस्था का अंत निकट है। मतलब डैनिंग कह रहे हैं कि जब कोई व्यवस्था, जब किसी भी देश की राजनीतिक व्यवस्था, किसी भी देश का सिस्टम राजदर्शन में, पॉलिटिकल फिलॉसफी में, राजदर्शन में, पॉलिटिकल थ्योरी में, राजनीतिक सिद्धांत में, राजनीतिक चिंतन में, पॉलिटिकल थॉट में व्यक्त की जाने लगती है। मैं फिर कह रहा हूँ, जब कोई व्यवस्था राजदर्शन के रूप में या राजनीतिक चिंतन के रूप में या राजनीतिक सिद्धांत के रूप में व्यक्त की जाने लगती है तो समझ लीजिए कि उस व्यवस्था का अंत निकट है। मतलब इनका कहना यह है कि जब किसी व्यवस्था के अंतर्गत हम ये कहें कि राजनीतिक चिंतन व्यक्त होता है या कोई भी व्यवस्था, जब किसी भी देश के अंतर्गत कोई व्यवस्था राजनीतिक चिंतन के रूप में व्यक्त की जाने लगती है तो निश्चित रूप में जो है उस व्यवस्था का अंत होने वाला है, ये जो है डैनिंग कहते हैं। चौथा है बार्क। बेटा ध्यान दे, बार्क, ये बार्क वही है जो कि वर्तमान राजनीतिक संस्था और पद्धतियों का समर्थन करते हैं कि वर्तमान व्यवस्था बनी रहे, और प्लेटो वर्तमान व्यवस्था में परिवर्तन की बात करते हैं, ठीक है ना। बार्क, जब लोगों में राजनीतिक सिद्धांत बनाने की प्रवृत्ति उत्पन्न हो तो ये समझ लेना चाहिए कि राज्य का संचालन ठीक तौर से नहीं हो रहा। मतलब बर्क का कहना है कि भाई राजनीतिक चिंतन के अध्ययन का फायदा क्या है। इनका कहना है कि जब लोगों में राजनीतिक सिद्धांत या राजनीतिक चिंतन या जो है राजदर्शन बनाने की प्रवृत्ति उत्पन्न हो तो यह समझ लेना चाहिए कि राज्य का संचालन ठीक तौर से नहीं हो रहा है। मतलब इनका कहना है कि भैया अगर राजनीतिक चिंतन की शुरुआत की जा रही है, राजनीतिक जो है दर्शन बनाने की प्रवृत्ति उत्पन्न हो रही है, राजनीतिक सिद्धांत बनाने की प्रवृत्ति उत्पन्न हो रही है, तो निश्चित रूप में समझ लेना चाहिए कि राज्य का संचालन ठीक तौर से नहीं हो रहा है। ठीक है, तो इन्होंने जो है राजनीतिक चिंतन के अध्ययन की ये आलोचना की है। इसके बाद में अंतिम विद्वान है बर्कली। बर्कली, ब ऊपर रर्रा है, बर्कली। बर्कली क्या करें? राजनीतिक तत्व चिंतन करने वाले, राजनीतिक तत्व चिंतन करने वाले जैसे प्लेटो, अरस्तु, एक्विनास, मैकियावेली, हॉब्स, लॉक, रूसो इत्यादि ढेरों हैं। ये मैंने संकेत दे दिया आपको। राजनीतिक तत्व चिंतन करने वाले दार्शनिक उन व्यक्तियों के समान हैं जो पहले तो पैरों से, अपने पैर से, पैरों से धूल उड़ाते हैं और बाद में ये कहते हैं कि उन्हें कुछ दिखाई नहीं देता। मतलब बर्कली ये कह रहे हैं कि भाई जो राजनीतिक तत्व चिंतन करने वाले हैं वो उन व्यक्तियों के समान है जो पहले तो अपने पैर से धूल उड़ाते हैं और फिर कहते हैं कि हमें दिखाई नहीं दे रहा। जरा समझिएगा, मतलब यहाँ बर्कली ने कहा है कि राजनीतिक चिंतन के अध्ययन से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि राजनीतिक चिंतन का अध्ययन यदि हम करें तो उनसे लाभ कहाँ होगा, क्योंकि जो राजनीतिक चिंतन करने वाले हैं जो राजनीतिक तत्व चिंतन करने वाले हैं, क्या जो राजनीतिक तत्व चिंतन करने वाले दार्शनिक हैं, वो उन व्यक्तियों के समान जो पहले तो पैर से धूल उड़ाते हैं और फिर कहते हैं कि हमें दिखाई नहीं दे रहा। मतलब पहले तो धूल उड़ा रहे हैं, फिर उनकी आंखों में धूल जा रहा है। अब धूल तो जाएगा क्योंकि धूल उड़ाई उन्होंने और उसके बाद में कह रहे हैं हमें दिखाई नहीं दे रहा है। तो यहाँ पर जो है बर्कली ने भी कहा है कि राजनीतिक चिंतन के अध्ययन से कोई फ़ायदा नहीं है, बल्कि ये तो एक प्रकार से जो है अपनी आंखों में ही धूल डालने वाले लोग होते हैं। ठीक है बेटा, तो ये पांच विद्वानों के व्याख्यान के आधार पर आप ये स्पष्ट कर सकते हैं कि राजनीतिक चिंतन के अध्ययन की जो आलोचना की गई है किस रूप में की गई है। ठीक है बेटा, अब आगे बढ़ते हैं। बेटा यहाँ ये जो आलोचनाएं की गई हैं, इन आलोचनाओं में सत्य का अंश मौजूद है। मतलब जो ये राजनीतिक चिंतन के अध्ययन की विद्वानों के द्वारा, आलोचकों के द्वारा आलोचना की गई है, इन पांचों आलोचकों के द्वारा जो आलोचना की गई है, इस आलोचना में सत्यता का अंश है। आप नोट करेंगे, इन आलोचनाओं में, इन आलोचनाओं में सत्य का कुछ अंश मौजूद है। पूर्ण सत्य तो नहीं है, लेकिन कुछ अंश सत्य का मौजूद है। लेकिन लेकिन राजनीतिक चिंतन की उपयोगिता और महत्व भी है। नोट करेंगे, लेकिन राजनीतिक चिंतन की उपयोगिता और महत्व भी है। अब राजनीतिक चिंतन की उपयोगिता या महत्व क्या है, ये मैंने लेक्चर नंबर तीन में समझा दिया है। राजनीतिक चिंतन का महत्व नाम से लेक्चर अपलोड कर दिया है, वहाँ देख सकते हैं, यहाँ दोहराने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ तो सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि भाई राजनीतिक चिंतन के आलोचक ने आलोचना की है तो इसमें सत्यता का अंश तो है, पांच विद्वानों के आधार पर आप देख सकते हैं, लेकिन फिर भी राजनीतिक चिंतन का महत्व है, इसकी उपयोगिता है। राजनीतिक सिद्धांत के आधार पर नोट करेंगे, राजनीतिक सिद्धांत के आधार पर क्रांतियों से मानव जाति को लाभ ही प्राप्त हुआ है। मतलब वास्तव में देखा जाए तो जो ये राजनीतिक चिंतक हैं, जो ये राजनीतिक तत्व चिंतन करने वाले हैं, जो ये राजदार्शनिक हैं, इनके आधार पर या राजनीतिक सिद्धांत के आधार पर या राजनीतिक चिंतन के आधार पर या राजनीतिक दर्शन के आधार पर या राजनीतिक तत्व चिंतन करने वाले दार्शनिकों के आधार पर क्रांतियों से मानव जाति को लाभ ही हुआ है। मान लीजिएगा फ्रांस के अंतर्गत यदि हम कहेंगे कि जीन जैक्स रूसो नहीं होता तो फ्रांस में क्रांति नहीं होती। जीन जैक्स रूसो नहीं होता, रूसो एक संविदावादी विचारक थे, हैं, इन्होंने राज्य की उत्पत्ति का सामाजिक समझौता सिद्धांत दिया था, तो जीन जैक्स रूसो नहीं होते तो फ्रांस में भी क्रांति नहीं होती। तो ऐसा कुछ नहीं है कि भाई राजनीतिक चिंतन का अध्ययन करने से नुकसान ही नुकसान है या राजनीतिक चिंतन का अध्ययन करने से कोई फ़ायदा नहीं है, इसकी कोई उपयोगिता ही नहीं, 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 नहीं। राजनीतिक चिंतन का अध्ययन करने का महत्व है, उपयोगिता है। क्या उपयोगिता है, मैंने पिछले लेक्चर में आठ बिंदुओं के माध्यम से आपको समझा दिया है। यहाँ तो सिर्फ इतना ही ध्यान देंगे कि भाई इसकी उपयोगिता और महत्व भी है। राजनीतिक सिद्धांत के आधार पर क्रांति से मानव जाति को लाभ ही हुआ है, ठीक है। और लोकतंत्र, आज लोकतांत्रिक युग है, आज का युग लोकतांत्रिक युग है ना, और लोकतंत्र, व्यक्तिगत स्वतंत्रता, नोट करते जाए मेरे साथ, व्यक्तिगत स्वतंत्रता, अंतर्राष्ट्रीय शांति की, नोट करें, अंतर्राष्ट्रीय शांति की ओर हुई प्रगति, अंतर्राष्ट्रीय शांति की ओर हुई प्रगति का बहुत कुछ श्रेय, बहुत कुछ श्रेय प्रबुद्ध दार्शनिकों के सिद्धांतों को है। मतलब आज पूरे विश्व के अंतर्गत अगर लोकतंत्र के अंतर्गत किसी भी रूप में या लोकतंत्रीकरण जो हो रहा है राजतंत्र से, मतलब मैं ये कहूँगा कि राजनीतिक व्यवस्थाओं का, राजनीतिक व्यवस्थाओं का राजतंत्र से जो लोकतंत्रीकरण हुआ है, राजतंत्र से जो लोकतंत्रीकरण हुआ है, उसमें दार्शनिकों के सिद्धांतों का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। पूरे विश्व में जो व्यक्तिगत स्वतंत्रता की विजय होती जा रही है, उसमें भी इन दार्शनिकों के सिद्धांतों का योगदान रहा है और अंतर्राष्ट्रीय शांति का जो श्रेय दिया जा रहा है वह भी इन दार्शनिकों को दिया जाना चाहिए। हालांकि आज आप ये कह सकते हैं कि सर्व विश्व में शांति की स्थापना कहाँ हो रही है, तो बेटा वो तो राष्ट्र राज्य अपने अपने हितों के लिए संघर्ष करते रहेंगे। आज एक परिवार में दो भाई एक जगह नहीं रह सकते हैं, तो दो राष्ट्रों में भी पूर्ण शांति कैसे स्थापित की जा सकती है? हमें तो पहले व्यक्तिगत स्तर पर सुधरना होगा। मैं तो यहाँ प्लेटो और अरस्तु की बात मानूंगा कि जो राज्य होता है व्यक्ति का विराट रूप होता है, ये तो प्लेटो कह रहे हैं। अरस्तु कह रहे हैं कि राज्य परिवार का विराट रूप है। जब व्यक्ति संयमी न्यायी होगा तो राज्य भी संयमी न्यायी होगा, और जब परिवार न्यायी और संयमी होगा तो राज्य भी संयमी न्यायी होगा। तो पहले तो हम व्यक्ति को व्यक्तिगत स्तर पर सुधरना होगा, हमारे परिवार को अच्छा बनाना होगा। जब व्यक्ति अच्छा हो जाएगा, परिवार अच्छा हो जाएगा, तो राज्य भी अच्छे हो जाएंगे, राज्य अच्छे हो जाएंगे तो विश्व में शांति स्थापित हो जाएगी। डेफिनेटली यही बात। तो लोकतंत्र, व्यक्तिगत स्वतंत्रता, अंतर्राष्ट्रीय शांति की ओर हुई प्रगति का बहुत कुछ श्रेय प्रबुद्ध दार्शनिकों के सिद्धांतों को ही है। इसका मतलब ये कि जो राजनीतिक चिंतक हैं, राजनीतिक चिंतकों के द्वारा, राजनीतिक विचारकों के द्वारा जो अपने सिद्धांत दिए गए हैं, उन सिद्धांतों का बहुत ज़्यादा योगदान रहा है, विशेषकर लोकतंत्र, व्यक्तिगत स्वतंत्रता और अंतर्राष्ट्रीय शांति के क्षेत्र में। ये हो गया बेटा <clears throat> राजनीतिक चिंतन के अध्ययन की आलोचना। मुझे पूरा विश्वास है आप ये सारे की सारी बातें बेहतर तरीके से समझ गए होंगे। अब यहाँ तक हमारी जो राजनीतिक चिंतन के इतिहास का अध्ययन करने की पृष्ठभूमि हो तैयार होगी। मतलब पश्चिमी राजनीतिक विचारकों के विचारों का अध्ययन करने के लिए हमें पहले किन बातों को समझना चाहिए, वो मैंने आपको चार लेक्चर्स के माध्यम से समझा दिया है। ये बातें यदि स्पष्ट हो जाती हैं तो उसके बाद में हम सुकरात से लेकर के और आज तक के राजदार्शनिकों को जब समझाएंगे तो आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। बस शर्त यही है कि ये जो चार लेक्चर मैंने अपलोड किए हैं, ये चार लेक्चर आपको बेहतर तरीके से समझने हैं। उसके बाद में राजदार्शनिकों को, राजनीतिक चिंतकों को समझने में आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। यस बेटा, okay, thank you very much, thank you very much.